नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, बिहार को एक और नया एक्सप्रेसवे जो है सो मिल मिला है और बिहार के लिए ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। और ये एक्सप्रेस जो है सो आपको सात ज़िलों से जो है सो गुजरेगी। तो मैं आपको बता दूँ, ये आमस-दरभंगा एक्सप्रेसवे होगा और बिहार का Bihar First Expressway के नाम से है ये। बिहार के लोगों के लिए खुशखबरी है। बिहार के सात जिलों से जो आमस-दरभंगा एक्सप्रेसवे निकलेगी उसके बारे में कुछ और जो है सो हम देखते हैं क्या है। आमस-दरभंगा एक्सप्रेसवे का निर्माण जो है सो मई जून 2022 में शुरू होने की बात जो है सो हुई थी। इसके बाद वह अक्टूबर नवंबर 2022 में भी एक बार निर्माण शुरू होने की संभावना जताई गई और अब जो है सो ये 14 जनवरी 2023 के बाद सड़क का निर्माण शुरू करने की कोशिश हो रही है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये जो अभी डेट आया है ये 14 जनवरी 2023 के बाद जो सड़क का निर्माण शुरू करने की बात कोई कही जा रही है वो अभी भी कोई निश्चित समय नहीं है। क्योंकि मैं बता दूं आपको ये निश्चित समय क्यों नहीं है, क्योंकि ये जहानाबाद ज़िले में जो ज़मीन का अधिग्रहण का पेच जो है सो कुछ फंसा हुआ है। आमस दरभंगा NH119 D green field four lane expressway का निर्माण जो है सो ज़मीन अधिग्रहण की कारण जो है सो वो अटका पड़ा है। तो ये सड़क जो है सो बनने से सात जिलों को कनेक्टिविटी जो है सो मिलेगी। इसमें आपको ज़िले का नाम मैं बता दूँ, औरंगाबाद, जहानाबाद, नालंदा, पटना, वैशाली, समस्तीपुर और दरभंगा जो है सो ये सात ज़िले इसमें शामिल होंगे और ये सात ज़िलों से जो है सो ये एक्सप्रेस वे गुजरेगी। इसमें सबसे अधिक ख़राब हालत जहानाबाद ज़िले की है। वहाँ ज़मीन की अधिग्रहण और मुआवजे की करीब दस परसेंट ही जो है सो राशि अभी तक भुगतान हो पाया है। और समस्तीपुर ज़िलों की सबसे अच्छी स्थिति है, वहाँ करीब नाइन्टी परसेंट जो है सो भुगतान ज़मीन का मुआवजा जो है सो मिल चुका है। और अन्य ज़िलों में भी भुगतान बहुत कम मिला है, करीब टोटल बात करें तो साठ से सत्तर परसेंट ही भुगतान हो पाया है। और नीचे जैसे कि आप देख रहे हैं जो ये ज़मीन अधिग्रहण में जो पेच फंसा हुआ है, तो ये निर्माण मई जून में जो शुरू होने वाला था वो अब अक्टूबर नवंबर से हो जाके चौदह जनवरी से जो है सो शुरू करने की बात की जा रही है। लेकिन वही बात है कि जो जहानाबाद के जो ज़मीन अधिग्रहण में जो पेच फंसा है उसके कारण अभी भी हो सकता है आगे और जो है सो डेट आगे की जाएगी। तो मुझे जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे निर्माण शुरू होने में कम से कम छः महीने की और देरी हो सकती है, हो सकता है ज़्यादा भी हो जाए। तो अभी कोई निश्चित समय इसका नहीं आया है। या आमस-दरभंगा एक्सप्रेसवे कई मायनों में महत्वपूर्ण है। इससे में से इसे यानी कि दक्षिणी बिहार को बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगी, साथ ही भविष्य में झारखंड और बॉर्डर से नेपाल बॉर्डर को भी जोड़ेगा, यानी झारखंड और नेपाल बॉर्डर को जो है सो जोड़ सकता है, कनेक्टिव कर सकता है। तो ये थी अभी तक का जो है सो अपडेट आमस-दरभंगा एक्सप्रेस का, यानी बिहार का जो एक्सप्रेस वे एक मिला है। और आपको बता दूं कि इसमें अभी ऐस, ऐसी और कोई खबर नहीं है जो इस फिक्स डेट हो। तो जैसे ही कोई और नया अपडेट आता है तो मैं आपको फिर से बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।